इनके लबे रंगी की छाबरें थी के जिसने समयमत हैं दिल्ली से मालूम ही करना चाहते हैं कि दो वीडियो क्लिपे हैं वहाबियो के चैनल पर जिसमें कबर को पक्का करने के तालुक से दो सुन्य उल्मा के बायन उन्होंने जोड़के डाले हैं एक में मुफ्ति अक्मल साहब हैं वो ये बायन कर रहे हैं कि कबर का पक्का करना ये नाजाइज है और एक तरफ अमीर अहले सुन्नत मुरान अलियास खादिर साहब हैं जो ये बायन कर रहे हैं कि पक्का करना कबर का ये जाइज है और दोनों के इखतलाफ यानी मसले को वीडियो के कट करके उन्होंने डाल दिये अपने चैनल पे लोगों को ये दिखाने के लिए कि सुन्नियों में एक आलिम ये कहते हैं कि कबर का पक्का करना नाजाइज है और एक आलिम ये कहते हैं कबर का पक्का करना जाइज है तो देखें मुनाफिकों की या अदद हमेशा से रही है जिसकी कुरान हदीस ने भी इसको बयान पॉर्मा दिया कि ये अपने मतलब का कुछ लेते हैं और कुछ छोड़ देते हैं इसी तरह कुरान में से कुछ पढ़ते हैं कुछ छोड़ देते हैं गर दिखाया करते तो यही आज कल वहाबयों का पैशा भी है कि किसी भी वीडियो क्लिप में नाजाइस करार दिया है मुस्लिम शरीफ के एक हदीश पाक बयान करते हैं कि हुदूर अले सलाम ने फरमाए हजरत अली को हुकम दिया कि जाओ पकी कबरों को तोड़ दो और इसी तरीके से जो बुत दिखे उसको भी गिरा दो और जितनी पकी कबरें उची कबरें दिखें उनको सब को जमीन से मिला दो तो बात तो बिल्कुल दूरुस्त है और अधीश पाक भी मौझूद है कि हुदूर अले सलाम ने हजरत अली को हुकम दिया है कि कबरों को जो कबर आप पहुची दिखे उसको जाके जमीन के बराबर कर दो अब यहां गोर करने की बात यह है इस हदीश पाक के अंदर के जो लोगों को यह तरगीब देते हैं इस हदीश को बयान करके मजार को तोड़ने के लिए उनको एक चोटी सी समझने वाली बात की जरूरत है कि हुदूर अले से पहले तो कोई शक्स मुसल्मान नहीं था यानि जब तक हुदूर ने कलमा नहीं पड़वाया तो उन से पहले सहाबियों में कोई मुसल्मान नहीं था अब क्योंके अलान नबुवत करा लोगों को इसलाम के अंदर दाखिल किया तो जितने वी सहाबा की वफात हुई वो सारे हुदूर अले सलाम की जिन्दगी में ही वफात पाए जितने भी जिन्दगी में वफात पाए तो सब की मैयत के अंदर तदफीन के अंदर और जनाजे के अंदर حضور علیہ السلام موجود تھے और अगर मوجود नहीं थे तो حضور के सहाबा मوجود थे जिनको तालीम حضور علیہ السلام ने दे रखी थी अब गोर करने की बात ये है कि हजरत अली से फरमाया कि जो उची कबर है उसको तोड़ दो तो क्या वो कबरे मुसल्मानों की थी अगर नहीं थी तो वो कबर मुश्रीकी इनकी थी और सारे मुधिसीन ने इसकी शराम हदीस में ये लिखाए कि वो कबरे मुधिसीन ने लिखाए कि वो कबरे मुश्रीकों की थी यहूदियों की थी मुसल्मानों की नहीं थी इसकी पीछे एक छोटी सी बात बिल्कुल यही है कि वो पक्की कबरे बन कैसे गहीं आपके वक्त में यानि नभी हाजिर है और नभी के सारा सामने सारा दीन आम हो रहा है सारे मसाइल आम हो रहा है तो वो सहाबा की पक्की कबरे किसे ने बना दी और अगर वो नभी यानि इसलाम से पहले की कबरे थी तो इसलाम से पहले की कब पड़ा ही नहीं था तो मुश्रीकों की कबर तोड़ने का हुकूम है और आपने देखा होगा कि यहूदी अपनी कबरों के उपर एक इमारत बनाते हैं और कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर कोई शक्सियत बड़ी होती है तो उसको एक टेच्चू भी कबर के उपर लगाते हैं जो बिल्कुल खास कबर के उपर होता है तो इस सूरत में वो कबर तोड़ने का हुकूम है यानि हुदूर आलिससलाम जब तश्रीफ लेकर आए और अपने सहाबों को तालीम दे रहे थे तो जाहिर सी बाते कि उन्होंने तद्दिफ कबर को तोड़ने के लिए अब उसदी से पक्कियार में के जो मुश्रिकीन की कबर थी मुसल्मानों की कबर पर बिल्डोजर चला देना ये तो सफ हराम है और इस अदिश का ये मतलब लेना कि हुदूर्ने पकी कबर मना किया लिहाज़ा मजार बनाना हराम है या फिर कबर को पक्का करना हराम है देखा में वो दोनों वीडियो के लिए मुफ्ती अक्मल सहाब की देखी तो नहीं है मगर मेरा अनदाओ यह है कि जहां पर मुफ्ती अक्मल साभ ने चीज़ भायन परमाई होगी कि कबर का पक्का करना ना जाइस है तो उससे मुराद कबर होगी यानि लेद वो हिस्सा जहां पर मैयत को रखा जाता कबर का अंदरूनी हिस्सा उसको पका करना मना है और कबर से मुराद वही होता है इसी तरह जहां पर अमीर अले सुन्नक ने ये कहा होगा कि कबर का पका करना ये जाईज है तो उससे मुराद वो अंदुरूनी कबर नहीं बलके वो तावीज होगा कबर के चारों तरफ जो एक बॉंडरी या दिवार बनाया जाती है वॉल जिसको आपके देंगा एक बक्सा बनाया जाता है कबर के ऊपर जिसके अंदर कच्ची कबर महजूद होती है और यह बॉक्स उपर से होता है जो कबर के ऊपर नहीं होता बलके उसके चारों तरफ होता है वहाँ पर उसका पक्का करना यह जाइज है अब एक अधिस पाग मुस्लिम शरीफ की और जिसमें अधरत अली ने एक सावी से फर्माया क्या मैं तुम्हों उस काम पर ना भेजूं कि इस पर हु खर्बा बनाना कबर के ऊपर मजार बनाना यह जाईज नहीं है कि हुदूर के फ़वर के ओपर इमारत को तामीर करने से यह मना फर्माइ तो देखें पहले एक बात तो आपको बिल्कुल साफ होगा जो कबर तोड़ने का होकम है मुझ मुसल्मान की नहीं है क्योंके वो मु मुसल्मानों की कबड़ थी और अगर मुशल्मानों की इतनी कबड़ बंगई थी, कि जिसमें इतनी उचूची इमारते बन गई थी, जो अधर द्ली को तोड़ने को हुखम था, तो इमान तो हुजूर के बाद आए ना, तो हुजूर्स से पहले वो लोग मुसल्मान केस हो गए जिनकी कबरें हुची बनी, उनकी नमाज जनाजा किसने पढ़ाई, जब तक नमाज नहीं आई, वो मुसल्मान के सहते कलमा पढ़े बगेर, और अगर मुसल्मान की थी ही नहीं, तो मुश्रिकों की कबरों को तोड़न अमीर करना है, ठीक है, ये दो माइनों में होता है, क्योंकि आप लोग कॉलीज की पढ़िए की जिनरेशन में होते हैं, तो इसलिए आप अपनी जबान में ज्यादा समझ पाएंगे, और अगर मैं कहता हूं कि ये हाथ किताब, मेरा हाथ किताब के ऊपर है, तो इसका माइन ये भी बिल्कुल सही है, कि हाथ किताब के ऊपर है, और अगर मैं ये कहता हूं कि ये हाथ किताब के ऊपर है, तो माइन है इसका भी दुरूस्त है, ये हाथ किताब के ऊपर है, लेकिन अगर मैं आपको इसमें ये कहना चाहूं कि आप किताब के ऊपर हाथ ना रखो, और अ English के अगर grammar पढ़ी हो तो वो जानते हैं किसी चीज के ऊपर में दो मैने होते हैं on और अवर तो जहां पर यह होता है ना के do not keep your hand on the book do not keep your hand on book तो यहां book पर हाथ ना रखने का मतलब यह है जो बिल्कुल टच होता हो प्रेशर जिसके ऊपर हो और अगर इस पर शगर नहीं हो रहा और अगर मैं यह कहना चाहूं के do not keep your hand over the book तो इसका मतलब यह होगा तो हाथ को किताब के ऊपर रखना यह है और इसके बीच में खाली जगा खला मौझूद है और एक होता है हाथ का किताब का किताब का किताब पर रखने के माइन में यह यह यानि हाथ को किताब पर रखो अगर मैं कहूं के keep your hand on the book यानि अपना ह इन दोनों में ग्रामर के इतबार से बहुत जादा फर्क होता है इसी तरह जो हुझाने के लिए मैंने सरफ आपको अर्ज किये ताकि आप लोग समझ जाएं कि कबर पे तामीर करना और कबर पे तामीर करने का क्या माइन है जिस तरह मैंने बताया कि on the book और over the book के अंदर क्य किता फरक है कि दोनों चीज़े हैं तो किताब के उपर हाथ दोनों माइनों में मगर एक में एक से टच भी हो रहा है इस पर शोरा बिल्कुल और एक उस पर टच नहीं हो रहा बलके उपर है और हिंदी में अगर कहेंगे तो दिखने में दोनों हाथ जो हैं वो किताब के उपर जिस तरह से यहूदी लोग अपने स्टेचू या एक इमारत को कबर के खास बिल्कुल उपर तामीर करते दें तो हुदूर इसलाम ने उस तामीर को मना किया है क्योंकि उससे मुर्दे को तकलीफ पहुंस दिये आपने कितनी हदीश से बेशुमार पढ़ियोंगी मुर् टाच होती हो और आपने खदीश यह भी पढ़ियोगी जो सूरे मुल्क की फजीलत के उपर है कि एक सहावी रसूल ने खेहमा डाला और उनको मालूम नहीं था कि नीचे कबर है और कबर के अंदर से सूरे मुल्क कि तिलावत की आवाज आई इस सारा मामला हुदूर अलिश चा हाhew कि तब अई नहीं आए खना कि और उसका मतलब होता है कबर के उपर बिल्कुL उपर यानि ओन्द ग्रेव नहीं बनानी SPD मुल्ड अगर इसका मतलब रसु гр entertains ले ले लेंगे, खार गुम्बद euh बिल्डिंग नहीं बनानी आपने गुंबद बना दी है मुर्दों को तकलीफ कबाई से तो जितने कबर उस्तान खुले हुए हैं कि उनके उपर आसमान नहीं है तो आसमान के होने से क्या उन मुर्दों को तकलीफ है क्या यह आसमान उनकी कबरों को दबा रहा है यह आसमान उनकी कबरों के उपर है तो यह एक को बताता है चलूँ कि हुजूर अलिए सलाम की कबर अन्वर खुद हजरत आईशे रदिल्ला अन्हा के हुजरा मुबारक में जो न्यू मुस्लिम है चैनल के ओपर जिनको मालूम नहीं है उनकी नौलिज के लिमें एक छोटी सी बत बता दूँ के अंबिया जहां पर नभी ज किया जाता है जहां उनकी वफात होती है उनको वही दफन किया जाता है तो हुजूर सल्ला अल्हीं की जो वफात हुई वह हजरत आईशे रदिल्ला अन्हा के कमरे में हुई यानि इनके खास हुजरे में अब क्यूंकि उस कमरे में वफात हुई तो उनको उसी कमरे में दफ दफन किया जाना था लेहाज़ाजर अलेससलाम को महीं पर दफन किया अब आप खुद सोचें कि वो दफन करने वाले कौन थे जाहर ची बाते उसक्त बड़े लवी तो नहीं तो बड़े लिए रहने वाले हाल हजरत तो मन नहीं पहुंचेते हैं वो वसारा मामला किन्के सामरे हुआ आ सधी उल ग्रेव रीज अपर न आग The Grave नवा डूती जो रूप ओर रूफ तीयोफ च्छती ऑव और अगर गुर्भर के deste सुरत के अंदर जो व्जुरु अलिएसलाम का फर्माने उससे मुराद वो मजार नहीं है, क्यूंकि आप कहीं भी मजार पे देखेंगे, अंदर कच्ची कबर मौजूद होती है, और इतना बड़ा चारो तरफ वो बॉक्स होता है, वो खास कबर के उपर नहीं होता, तो कबर के उपर का ये मत मतलब बताया है, तो ये जो मजार होती है, ये चारो तरफ कबर के होती है, ओपर नहीं होती, अगर ऐसे आप मजार को कबर के उपर मुराद लेंगे, तो खुद حसूर की कबर सहाबा के वक्त में भी घर के अंदर थी, तो जब किसी की कभर घर में होगी तो क्या, उसकी मज़ गए होंगे कि ये जो मज़ारों को तोड़ने वाला मामला है कि जहां हुदूर ने हज़रत अली को फर्मान हुक्म दिया है तो वो खास मुष्रिकीन के साथ हुक्म दिया अच्छा है ये खदीश पाक अंदर तस्वीर का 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 तस पुरनवार बनाया